नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल नाइन प्लैनेट सॉल्यूशंस में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं Podar Neha, Vedic astrologer, vastu consultant, tarot card reader और हीलर आपके सामने छोटी छोटी जानकारियाँ ला रही हूँ। आजकल मैंने वास्तु के बारे में बताना शुरू किया है, जैसे कि मैंने आपको पीछे एलिमेंट्स का बताया है। आज मैं हम अपने अगले एलिमेंट के बारे में बात करूँगी जो है जल, वाटर। जल हमारी ज़िंदगी के लिए कितना ज़रूरी है ये हम सब जानते हैं। जल के बिना जीव नहीं है, लाइफ नहीं है। जल क्या चीज़ों से प्रभावित करता है और क्या चीज़ें इसके कम होने से ख़राब होती हैं, आज मैं आपको उस बारे में जानकारी दूंगी। बुद्धिमान होना, अंतर्ज्ञानी होना सीधी बात जाहिर करता है कि आपका Water Element बैलेंस्ड है। जो लोग कूटनीति वाले होते हैं, दुनियाविक होते हैं, इसका मतलब है कि उनका जन्म, वो मतलब किसी की भावनाओं में ऐसी बातों में नहीं आ जाते, बहक नहीं जाते। इसका मतलब यही आता है कि उनका Water Element बिल्कुल सही है। और यहीं पे अगर हम दूसरी तरफ बात करें, चिड़चिड़े हो जाना, शरीर में कमज़ोरी होना, हर चीज़ को इमोशनल लेवल पे आके देखना, किसी की बात ना सुनना, दुनिया को एक ही तरह से देखना, तो ऐसा नहीं होता। आप हर चीज़ को एक ही तरह से नहीं देख सकते। काला रंग पहनना अच्छा लग सकता है, दीवार पे अच्छा नहीं लग सकता। सो, हर चीज़ को देखने का तरीका अलग होता है। तो Water Element जिनका ख़राब होता है उनके अंदर ये कमियां होती हैं। वो लोग पानी कम पीते हैं। जिनके अंदर Water Element कम है उनको तो सीधा कुछ नहीं करना, पानी कम मत पीजिए, पानी पीते रहिए, एक एक घूंट करके अपने अंदर लेके जाते रहिए, आपका Water Element बैलेंस रहे, आप दुनियाविक रहें, आप बुद्धिमान हैं। ये नहीं मैं कहती आप इंटेलिजेंट नहीं हैं, लेकिन आप बुद्धि का सही प्रयोग नहीं कर पा रहे हैं। तो क्यों नहीं कर पा रहे हैं? क्योंकि आपका Water Element बिगड़ा हुआ है। उसको बैलेंस कीजिए, जिसकी वजह से आप लोगों को अपना दिखा सके कि हाँ हम भी कुछ हैं, हमारे अंदर भी कुछ है। कई लोगों के अंदर ना बहुत क्रिएटिवनेस होती है, लेकिन वो ना उसको निखार के दिखा नहीं पाते। सो, वो क्या है, उनका कुछ ना कुछ एलिमेंट बिगड़ा हुआ है, उन्होंने कुछ ना कुछ अपने अंदर ही गड़बड़ कर रखी है। अगर वो उस चीज़ को बना पाते हैं तो उसको सिखा क्यों नहीं पाते या बता क्यों नहीं पाते? आज मैंने मान लीजिए कोई नोट लिखा है, अगर मैं उसको बता नहीं पा रही तो मतलब कहीं ना कहीं मेरे अंदर गड़बड़ है ना। जब वो चीज़ मैंने इन्वेंट की है, मैंने लिखी है, मैंने बनाई है, तो मैं उसको क्यों नहीं बता। जैसे शायर हैं, पोइट्रीज़ हैं या ब्लॉगर्स हैं, हम लोग भी में से कई लोग बहुत ब्लॉग्स लिखवाते हैं, ब्लॉग्स लिखवाते हैं। काम हमारा है, ब्लॉगर कोई और है, वो हमसे पैसा ले रहा है उसको लिखने का, मैं ये नहीं कह रही, लेकिन नाम तो उसका नहीं आ रहा। तो कहीं ना कहीं उन लोगों के अंदर Water Element की परेशानी आती है। अब मेरे से अगर कोई ब्लॉगर ये बोले हम तो बहुत पैसा कमा रहे हैं ब्लॉग लिख लिख के, लेकिन भाई साहब आप जो भी लिख रहे हैं उसके ऊपर आपका नाम तो नहीं आया। वाह भाई, तो लिखा आपने, तारीफ़ की, इतने व्यूज़ बढ़े, इतने LIKE हुए, लेकिन नाम किसका आया? किसी और का।
ठीक है, आपका काम है, हर इन भगवान ने हर किसी को हर किसी ना किसी काम के लिए चुना हुआ है। जिनका Water Element ख़राब होता है ना, उनके अंदर मेल जोल की कमी होती है, उनको ना तालमेल नहीं बिठा पाते वो किसी चीज़ में, उनको कोई चीज़ बहुत जल्दी पसंद नहीं आती, मतलब बहुत नुक्ताचीनी, इस दुकान उस दुकान इस दुकान, मतलब डिसाइडिंग पावर उनका ख़राब हो जाता है। चंद्रमा ख़राब हो गया, वाटर ख़राब हो गया तो डिसाइडिंग उनका ख़राब हो गया। तो Water Element अपना बैलेंस कीजिए, जिससे आपको इन सब समस्याओं को ना देखना पड़े। पानी ज़्यादा वेस्ट मत कीजिए, पानी ख़राब मत कीजिए, पानी बहुत अमूल्य धरोहर है इस धरती पर, इसलिए save the water, balance your water element. पानी पीजिए, ख़राब मत कीजिए। जितना पानी पीना है उतना लीजिए, ये नहीं कि थोड़ा पिया बाकी फेंक दिया, ऐसा कुछ मत कीजिए। इससे आपका Water Element बैलेंस रहेगा। धन्यवाद दोस्तों, कल फिर मिलती हूँ अपने अगले एलिमेंट के साथ आपको, फिर अगले एलिमेंट के बारे में जानकारी दूंगी। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, शेयर करने के लिए, LIKE करने के लिए, कमेंट करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।